Welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों इन our previous class हमने स्टार्ट किया था सम स्टैंडर्ड फंक्शंस और पहली क्लास में हमने सेवन स्टैंडर्ड फंक्शंस डिस्कस किए थे और लास्ट फंक्शन था हमारा सिग्नम फंक्शन। तो इसी प्रकार से हम आई को थोड़ा सा इसको कंटिन्यू करते हैं। काफ़ी सारे सिक्सटीन थे तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे exponential function and logarithmic functions के बारे में। एंड काफ़ी सारे बच्चों को लग रहा होगा कि सर तो फंक्शंस में रह गए, तो let me tell you, अगर आपको कैलकुलस में अच्छा करना आगे चल करके तो फंक्शंस तो आपको थोड़ा अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा। अब इतना डीप में भी तो हम नहीं पढ़ रहे हैं, फिर भी हम हल्का फुल्का सबको टच करते हुए निकल रहे हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पेशेंस रखना पड़ेगा। And in today's class we are going to discuss exponential function first and after that logarithmic functions. तो ध्यान देंगे स्टार्टिंग से, और अगली क्लास में हमारा जो है स्टैंडर्ड फंक्शंस वाले जो टोटल सिक्सटीन थे I will complete. Okay, फिर आगे बढ़ेंगे। फंक्शंस में काफ़ी सारे टॉपिक अभी बचे हुए हैं, they are yet to be covered, तो ध्यान देंगे आप लोग, क्योंकि जो प्रीवियस बनी है उनको भी आप अच्छे से देखिए। और इतना डीप में तो हम नहीं कर रहे हैं, अगर हम एक्सपोनेंशियल फंक्शन को ही लेके बैठ जाएँ तो एक से डेढ़ घंटे की क्लास तो इसी की एक्सपोनेंशियल फंक्शन में ही लग जाएगा, ठीक है। तो हैव पेशेंस एंड अपनी तैयारी जो है पॉजिटिव डायरेक्शन में रखिए। और काफ़ी सारे बच्चों को लग रहा हो कि सर तो कंसिस्टेंटली जो है वीडियोज़ वगैरह प्रोवाइड नहीं कर पा रहे, बट एटलीस्ट वीक में तीन वीडियोज़ तो मैं प्रोवाइड कर ही रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। अब आजकल वैसे भी लॉकडाउन पीरियड चला हुआ है तो मेरे ऊपर भी वर्कलोड है, ठीक है। I am a teacher by profession और जितनी भी क्लासें मैं लेता हूँ तो उनके लिए ऑनलाइन वीडियोस तो मुझे बनानी है, काफ़ी सारे काम हैं, स्कूल के काम है, तो पहली प्रायोरिटी तो हर किसी इंसान की स्कूल रहता है। आफ्टर that ये तो मेरा एक सोशल वर्क है जो मैं कर रहा हूँ एडिशनली, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। वैसे काफ़ी सारे वीडियोज़ बनी है, उनको आप देख देखिए और अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए, ओके। एंड मेरा जो फ्लो है ऐसा चलता ही रहेगा, बट कंसिस्टेंसी जो है थोड़ी सी अभी डिस्टर्ब हो रखी है, I know that. अभी लॉकडाउन जैसे ही कंप्लीट होता है तो फ्लुएंसी जो है फिर थोड़ी सी सही आ जाएगी, तो है पेशेंस टिल then. तो स्टार्ट करते हैं आज की class without wasting much time. अब देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा है एक्सपोनेंशियल फंक्शन। तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता क्या है? अब function f x equal to a to the power x type का जो फंक्शन होगा, इसका जो फॉर्म होगा a to the power x के फॉर्म का होगा। और जहाँ पे आपने नोट करना है जो ए आपका जो बेस है यहाँ पे ए, वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए पहली कंडीशन, और इसकी वैल्यू वन के बराबर नहीं आनी चाहिए। जो बेस है वो ज़ीरो से बड़ा रियल नंबर होना चाहिए और वो वन के बराबर नहीं होना चाहिए। और दूसरा जो इसका एक्सपोनेंट है एक्स, वो कोई भी रियल नंबर चलेगा, ठीक है। तो एक्स कोई भी रियल वैल्यू ले सकता है। जैसे हमने लिखा two to the power x, तो आपका ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा बिकॉज इसका जो बेस है आपका it is greater than zero, okay. फिर हमने one to the power x लिखा, it is not a exponential function, तो ये क्रॉस कर दिया हमने, ठीक है। जैसे मैंने लिखा minus zero point two five to the power x, तो ये भी आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन नहीं है बिकॉज यहाँ पे जो बेस है, बेस में नेगेटिव नंबर है और यहाँ पे बट ए की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, तो ये तो गलत हो जाएगा। Zero point two five to the whole power x है तो इसको हम कहेंगे कि ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, बिकॉज यहाँ पे जो बेस है it is greater than zero. Okay, तो ये सारी चीज़ें आपने दिमाग में रखनी है। एक्सपोनेंशियल फंक्शन के लिए ए की जो कंडीशंस हैं और एक्स की जो कंडीशन है, एक्स जो एक्सपोनेंट है इसका, वो उसकी जगह पे कोई भी रियल नंबर्स आ सकता है। अब देखिए आप इनके ग्राफ की बातें करते हैं। केस वन कह रहा है कि जब ए ग्रेटर देन वन होगा तो y equal to f x, f x को हमने y मान रखा है फिलहाल यहाँ पे, तो एफ एक्स की जो वैल्यू आएगी ए एक्स वो लेस देन वन आएगा, मीन्स y की वैल्यू लेस देन वन होगी कब, जब x लेस देन जीरो होगा। ठीक है, मीन्स नेगेटिव एक्स एक्सिस वाली बातें हो रही है। ओके, जब x जो है नेगेटिव एक्स एक्सिस में है तो y की जो वैल्यूज़ आएंगी वो ऑलवेज लेस देन वन आएंगी। बट यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली बात है, अगर हम एक्स एक्सिस पे चले जाएं, ये आपका तो ज़ीरो हो गया एक्स एक्सिस पे, इससे पहले माइनस वन है सपोज़, ये माइनस टू हो गया, फिर माइनस थ्री हो गया, ठीक है, और ये चलता रहेगा आई को। तो यहाँ पर हमने स्टडी करने एक चीज़, यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे जैसे हम मीन्स लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ के आ रहे हैं तो एक्स की वैल्यूज़ इंक्रीज़ होती जा रही हैं। ठीक है, माइनस फोर से माइनस थ्री, माइनस थ्री से माइनस टू, माइनस टू से minus one and so on. ठीक है, और हम जीरो की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, मीन्स हम नेगेटिव एक्स एक्सिस में हैं, अभी जीरो पे टेंड कर रहे हैं, मीन्स पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। तो वैसे वैसे आप देख रहे होंगे कि जो y की जो वैल्यूज़ है, means height of the graph जो है आपका इंक्रीज़ करते जा रहा है, और वैसे भी आपका ये पॉजिटिव वाई एक्सिस पे है तो y की जो वैल्यूज़ है हो रही हैं कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ वो इंक्रीज़ करते हुए चल रही हैं। ठीक है, तो आपने देखा, बट यहाँ पे जो y की जो हाईएस्ट वैल्यू आएगी वो वन के बिल्कुल बराबर तो नहीं आएगी, बट वन के बिल्कुल करीब तक आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे y की जितने भी वैल्यूज़ आई वो सब के सब लेस देन वन आए, ना कि वन के बराबर आए। अब इनकी वैल्यू वन के बराबर कब आएगी, जब यहाँ पर हम एक्स एक्सिस पे जीरो पे पहुँचेंगे तब जाके y की जो कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू आएगी वो वन के बराबर आएगी, जो कि हमने सेकंड में लिखा हुआ है कि y equal to one for x equal to zero. ठीक है, उसके बाद फिर हमने जीरो क्रॉस किया तो यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यूज़ आएंगी वन टू थ्री, एक्स में पॉजिटिव वैल्यूज़ आ गई, बट यहाँ भी हम राइट हैंड साइड की तरफ जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं तो एक्स की वैल्यूज़ इंक्रीज़ करती जा रही हैं और वाई की जो वैल्यूज़ आएंगी सबसे जो छोटी वैल्यू होगी तो वो आपकी वन से बड़ी ही आएगी, मीन्स जो जिसकी हाइट होगी वो वन से बड़ी होगी। ओके, और वैसे आप देखेंगे पैटर्न को स्टडी करते रहेंगे, यहाँ पे जो हाइट की स्टडी करेंगे यहाँ पे ग्राफ की, तो ये हाइट जो है इंक्रीज़ करते जा रहा है जैसे जैसे हम एक्स की वैल्यूज़ को और इंक्रीज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ हमने लिखा भी है y equal to f x equal to a to the power x is greater than one for x greater than zero, means y की जो वैल्यू होगी वो ऑलवेज ग्रेटर देन वन आएगी for all positive values of x. ठीक है, as you can see from the graph. तो यहाँ पर हम एक चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं यहाँ पे कि X के इंक्रीज होने पर y की वैल्यू भी करस्पॉन्डिंग जो वैल्यूज हो रही है वो भी इंक्रीज करते जा रही है और ग्राफ का शेप कुछ इस टाइप से आपको नजर आ रहा है। और ये ग्राफ हमेशा कौन से पॉइंट से होते हुए निकलेगा, वाई, वाई एक्सिस पे जीरो कॉमा वन से होते हुए निकलेगा, ठीक है। बट यहाँ पे y equal to a to the power x हम तो जनरल फॉर्म ले रखा है। अगर हम a की वैल्यू यहाँ पे चेंज करते रहें तो ऐसे तो दुनिया भर के मीन्स आपके एक्सपोनेंशियल फंक्शंस हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम पर्टिकुलर एक जनरल एक्सपोनेंशियल फंक्शन की बात कर रहे हैं, ना कि हम डिफरेंट डिफरेंट। अगर हम डिफरेंट डिफरेंट बात करने लग जाएंगे तो फिर y equal to two to the power x, फिर three to the power x, four to the power x, फिर इनके बीच में तो इनफाइनाइट आपके रियल नंबर्स है, पॉइंट में ही कितने सारे आ जाएंगे, तो वो सब के तो ग्राफ कुछ अलग अलग बनेंगे, बट सब में कॉमन चीज़ यही रहेगी, शेप कुछ इस टाइप का ही रहेगा सब में, ठीक है। अगर मैं इनके डिफरेंस की बात करूँ, two to the power x, three to the power x और four to the power x के डिफरेंस की बात करूँ ग्राफ में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं इनका वाई एक्सिस बना दिया मैंने और ये बना दिया एक्स एक्सिस, ठीक है, एक्स और वाई एक्सिस बनाया आपने। इसके बाद जीरो कॉमा वन मैंने ले लिया वाई एक्सिस पे, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जीरो कॉमा वन से जब मैं two to the power x का ग्राफ बनाऊंगा तो ये कुछ इस टाइप से बना, सपोज कीजिए ये two to the power x का ग्राफ बना, ओके। वैसे ही फिर three to the power x का जैसे ग्राफ बनाऊंगा तो जीरो कॉमा वन से पहले जो है ये जो है नीचे होगा, इस ग्राफ के नीचे होगा, बट जैसे ही zero comma one y axis पे क्रॉस करेगा तो ये two to the power x के ऊपर आ जाएगा इसका ग्राफ, ये बन गया three to the power x का ग्राफ, ओके। वैसे अगर हम four to the power x की ग्राफ की बात करें तो ये आपका फिर ये जीरो कॉमा वन से इनसे पीछे नीचे होगा ही, बट जैसे ही आप क्रॉस करेगा जीरो कॉमा वन तो इसकी जो है ऊपर आ जाएगा three to the power x की ग्राफ की, ओके। ये आपका four to the power x का ग्राफ हो गया। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़े से चेंजेस इनमें रहते हैं, बट कॉमन सी चीज़ है, इनका शेप जो है एक जैसा ही आपका ऑलमोस्ट। एंड और ये जो ग्राफ होगा ये हमेशा कहाँ से पास करेगा इसका ध्यान रखना है। एक कॉमन चीज़ सभी ग्राफ में है कि वो zero comma one means y axis पे वहाँ से होते हुए पास करेंगे, ओके। तो इस तरीके से आपने देखा कि ग्राफ इस तरीके से इनका प्लॉट होता है। अगर इनके डोमेन और रेंज की बातें करें तो जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि टॉर्च आप वर्टिकली डाउनवर्ड्स लगाएंगे, एक्स एक्सिस पे देखेंगे कि इनकी छाया जो है कहाँ पे बन रही है, तो आप देखेंगे कि एक्स एक्सिस में पूरा का पूरा एक्स एक्सिस कवर हो जा रहा है इस ग्राफ की छाया से, ठीक है। अगर ऊपर से टॉर्च लाइट लगाएं तो इसका डोमेन क्या हो जाएगा, domain will be all the points on the x axis, that means real numbers हो गए आपके सारे के सारे रियल नंबर्स आ गए। अगर रेंज की बात करें तो रेंज के लिए फिर हमने क्या किया, टॉर्च किया हॉरिजॉन्टली फ्रॉम बोथ साइड्स, ठीक है। जैसे हमने टॉर्च किया तो इसने ग्राफ को जो है कहाँ पे शैडो इसने बनाया, इसने जो है पॉजिटिव एक्स एक्सिस को पूरा शैडो बना दिया, बट जीरो पे ये नहीं आएगा, जीरो पे इसकी शैडो नहीं आएगी, बिकॉज ये जो ग्राफ है, जो ग्राफ की हाइट आप देख रहे होंगे नीचे में, ये आपका कभी भी एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा। मीन्स हालांकि ये आगे बढ़ते जाएगा, एक्स एक्सिस की तरफ बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, it will tend to meet x axis but it will never meet x axis. Means कहने का मतलब है कि height of the Height of the graph from x axis will never be equal to zero but it will tend to zero ठीक है तो ज़ीरो के बराबर नहीं आएगा जब एक्सिस को मीट करेगा ही नहीं तो इसका जो शेडो होगा ज़ीरो पे तो गिरेगा नहीं तो इसका जो शेडो बनेगा ज़ीरो से ऊपर वाई एक्सिस पे जितने भी पॉइंट्स हैं उन सब पे शेडो पड़ जाएगा। तो that means हम कह सकते हैं यहाँ पर range of this function will be equal to zero comma positive infinity हो गया आपका, ज़ीरो पे आपका आ जाएगा ये आपका ओपन ब्रैकेट ओके इस तरीके से हम लिख देंगे range in the same manner आप दूसरे वाला केस को समझ सकते हैं। जब ए की वैल्यू ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगी, तब इसका graph exponential function a to the power x का ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा as you can see on the right side of the screen ठीक है y की जो वैल्यू आएगी वो ग्रेटर देन वन आएगी, कब? जब x लेस देन ज़ीरो है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे उल्टा हो रहा है कहानी। यहाँ पे देखेंगे y की जो वैल्यूज़ हो रही है वो डिक्रीज करते जा रही हैं जैसे जैसे हम x की वैल्यूज़ को इंक्रीज कर रहे हैं। बट जो y की सारी की सारी जो वैल्यूज़ आ रखी हैं यहाँ पे ग्राफ में मतलब नेगेटिव एक्स एक्सिस पे आप देख रहे हैं कि ये सारे के सारे ग्रेटर देन वन है। और जैसे ही हम एक्स एक्सिस पे ज़ीरो पाएँगे तो इसकी हाइट जो है वाई की वैल्यू वन के बराबर आ गई। फिर जैसे ही हमने और क्रॉस किया एक्स एक्सिस को तो फिर इसकी हाइट जो है गिरने लग गई है मीन्स लगातार गिरते जा रही है। बट सब में कॉमन चीज़ ये है कि सारी हाइटें जो है लेस देन वन है पॉजिटिव एक्स एक्सिस में आके। Okay hope this is clear तो यहाँ पे आपने एक कॉमन सी चीज़ हो गई जो आपने समझनी है। दोनों ग्राफ में डिफरेंस क्या हो गया है? पहले वाले ग्राफ में क्या हो रहा था कि जैसे जैसे x इंक्रीज हो रहा था तो y की वैल्यू इंक्रीज करते जा रही थी। बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे x इंक्रीज हो रहा है तो वैसे वैसे y की जो वैल्यूज़ है वो डिक्रीज होती जा रही हैं, वो टेन टू ज़ीरो होती जा रही हैं। ठीक है, और वैसे इसके डोमेन और रेंज की बात करें तो आपका क्लियर कट है, इसका डोमेन क्या बनेगा? Domain will be equal to R पूरे के पूरा एक्स एक्सिस कवर हो जाएगा। और उसके बाद range will be equal to वही आपका आ जाएगा zero to infinity open interval. Okay, hope this is clear. तो ये सारे पॉइंट्स आपने दिमाग में रखने हैं। हालांकि काफ़ी चीज़ें हैं इसको डिस्कस करने के लिए, तो उसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, बट हल्का फुल्का सा अगर हम टच करते हुए चलें तो बहुत बेटर रहेगा। और थोड़ा सा ग्राफ की अंडरस्टैंडिंग भी आपकी क्लियर होनी चाहिए। हर किसी का जो स्टैंडर्ड जो हम डिस्कस कर रहे हैं फंक्शंस का, तो हर किसी फंक्शन का ग्राफ थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया होना चाहिए बनाने का, कैसे बनता है, डोमेन रेंज, ये सारी चीज़ें। ओके, अब बढ़ते हैं हम आगे को, दैट इज़ लॉगरिदमिक फंक्शंस में। इसके बाद बात करते हैं हम लॉगरिदमिक फंक्शंस के बारे में। कोई function f x equal to log x base a type का हुआ, जहाँ पे ए जो है ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए और ए की वैल्यू वन के बराबर नहीं होनी चाहिए। तो ये सेम कंडीशंस हमने डिस्कस किया था एक्सपोनेंशियल फंक्शंस में भी, होप यू रिमेंबर. ठीक है, इससे पहले जस्ट हमने डिस्कस किया था एक्सपोनेंशियल फंक्शन में भी कंडीशन सेम थी ये दोनों, बट तीसरी कंडीशन यहाँ पर डिफरेंट है, as you can see over here. तीसरी कंडीशन में एक्सपोनेंशियल में था कि x कोई भी रियल वैल्यूज़ ले सकता है, बट यहाँ पे x केवल पॉजिटिव वैल्यूज़ लेगा, पॉजिटिव रियल वैल्यूज़ लेगा, मीन्स x की वैल्यू जो है ग्रेटर देन ज़ीरो होगी। और जैसे हमें मालूम है लॉग के बारे में, जैसे कोई किसी भी हम जैसे a to the power b equal to हमने x लिखा, तो इसको हम इंटर्न लॉग के टर्म्स में ऐसे लिखते हैं, log X base a equal to हमने लिख दिया बी ओके तो इसका मतलब यही हुआ कि a to the power b equal to x तो इसी चीज़ को हम यहाँ पे लिखें तो y अगर एफ एक्स को मैं y की तरह ट्रीट करूँ तो यहाँ पे y equal to log x base a हो गया तो इसको इन टर्न हम लिख देंगे a to the power a to the power y equal to x okay तो इस तरीके से हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ओके तो इसके ग्राफ की जहाँ तक बातें आती है, जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे केस वन और केस टू हमने यहाँ पे बना रखा है। केस वन सेम कंडीशन है कि ए ग्रेटर देन वन वाली बात हो गई इसमें, और दूसरा यहाँ पे केस टू में हमने लिखा है कि जब ए की वैल्यू ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगी। ओके तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ग्राफ में y equal to log a x is less than zero, always less than zero. Case one में देखिए आप y equal to y equal to log x base a की जो वैल्यू है ऑलवेज लेस देन जीरो आएगी कब, जब x जीरो और वन के बीच में लाई होगा। ओके तो आप देख रहे हैं ग्राफ में जीरो और वन के बीच में चले जाइए आप, तो जीरो और वन के बीच में आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि जो y की वैल्यू है वो ऑलवेज लेस देन जीरो है, मीन्स y हमेशा नेगेटिव है। ठीक है, आप देख रहे होंगे नेगेटिव है, और यहाँ पे y की वैल्यूज़ इंक्रीज़ करते जा रही हैं। आप देख रहे होंगे नीचे से नेगेटिव में जो है y की वैल्यूज़ जितनी बड़ी होंगी इतनी छोटी मानी जाती हैं। तो यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, so मैंने लिखा है यहाँ पे। अगर मैं एक्स एक्सिस पे जीरो से जीरो और वन के बीच में आऊँ, मीन्स जीरो को नहीं लूँ मैं, और जीरो और वन के बीच में आऊँ और वहाँ से स्टार्ट करूँ, जीरो के बिल्कुल बगल से स्टार्ट करूँ और चलना स्टार्ट कर दूँ पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ को, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जैसे जैसे एक्स इंक्रीज हो रहा है तो वाई की जो वैल्यू हो रही है, वाई की वैल्यूज़ भी क्या हो रही है, इंक्रीज़ कर रही है। मीन्स वैसे इनकी हाइट तो डिक्रीज़ हो रही है, आप देख रहे होंगे कि हाइट में जो है ये डिक्रीज़ करते जा रहा है, बट हाइट डिक्रीज़ कर रही है, बट वाई यहाँ पे नेगेटिव एक्स एक्सिस में है तो जितना बड़ा होगा इसकी लेंथ उतना छोटा माना जाएगा ना। जैसे कि आपको मालूम है कि नेगेटिव में जितनी बड़ी वैल्यू होती है उतनी छोटी होती है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जैसे जैसे एक्स इंक्रीज़ कर रहा है तो वैसे वैसे वाई भी जो आपका इंक्रीज़ कर रहा है। जैसे ही आप वन पे पहुँचे, फिर आपने देखा कि x इक्वल टू वन जैसे ही पहुँचे हम तो y की वैल्यू ज़ीरो के बराबर आ गई, तो y की वैल्यू ज़ीरो के बराबर आ गई। फिर हमने इससे आगे को इंक्रीज़ किया, x की वैल्यूज़ को और इंक्रीज़ किया तो y की वैल्यूज़ फिर से इंक्रीज़ करने लगी यहाँ पे, ठीक है। आप देख रहे हैं कि एक्स वाई की वैल्यूज़ जो है यहाँ पे तो पॉजिटिव वाई एक्सिस है तो इनको हाइट से आपको पता चल जाएगा कि ये इंक्रीज़ हो रही है। ओके, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक कॉमन सा रिजल्ट आया कि जैसे x ने अपनी वैल्यूज़ को इंक्रीज़ की वैसे y की वैल्यूज़ भी इंक्रीज़ करते जा रही हैं। ओके, और मेन चीज़ है यहाँ पे कि ये जो ग्राफ होगा always one comma zero x axis से होते हुए पास होगा इस तरीके से, ठीक है। ग्राफ का कॉमन शेप ऐसे ही रहेगा, हालांकि यहाँ पे एक ही जगह पे हम वैल्यूज़ चेंज करते रहेंगे तो चीज़ें तो काफ़ी सारी चेंजेस होंगी हर किसी पर्टिकुलर ग्राफ में, बट सबके लिए कॉमन चीज, कॉमन वाली बात ये हो जाएगी। ओके, इसके बाद देखिए आप इसके डोमेन और रेंज की बातें करें तो डोमेन और रेंज में क्या होगा, जैसे आपने टॉर्च वगैरह किया ऊपर की तरफ से, ठीक, वर्टिकली डाउनवर्ड्स यहाँ से किया या नीचे से वर्टिकली अपवर्ड्स किया, तो आप देखेंगे कि ये कौन सा रीजन कवर कर रहा है इसकी शेडो, ये आपका पूरा का पूरा पॉजिटिव एक्स एक्सिस कवर कर रहा है एक्सक्लूडिंग जीरो। ठीक है, जीरो ये एक्सक्लूड नहीं करेगा, सॉरी जीरो इंक्लूड नहीं करेगा, दैट मीन्स जीरो से लेके इन्फिनिटी तक सारे वैल्यूज इंक्लूड कर देगा एक्सक्लूडिंग जीरो, तो ये आपका डोमेन हो जाएगा। ठीक है, domain of this function. And after that if you talk about range, range की बातें करें तो ये देखिए वाई एक्सिस में कहाँ कवर करा है, अगर हम हॉरिजॉन्टली टॉर्च वगैरह लगाएं दोनों डायरेक्शन से तो देखिए कहाँ कवर, कितना कवर कर रहा है वाई एक्सिस को, तो हम देखेंगे कि ये पूरा का पूरा वाई एक्सिस को पूरा का पूरा कवर कर रहा है, दैट मीन्स रेंज इसका हो जाएगा आर के बराबर। Okay, in the same manner you can see the other case when a will lie between zero and one, log x base a की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है for all x lying between zero and one, और ये आप ग्राफ का पैटर्न इसी तरीके से स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ देखेंगे कि एक्स जैसे इंक्रीज हो रहा है जीरो और वन में तो वाई की वैल्यूज़ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। देखिए आप वाई जो है डिक्रीज करने लग गया। ठीक है, फिर आप वन एक्स एक्सिस पे कहाँ पहुँचे, वन पे पहुँचे, तो वाई की वैल्यू जीरो आ गई। फिर आपने और क्रॉस किया इस पॉइंट को एक्स एक्सिस पे, तो वाई की वैल्यूज़ क्या हो रही है, देखिए आप वाई की वैल्यूज़ जो है डिक्रीज़ करने लगी, कम होने लगी, मीन्स नेगेटिव में आ गई, तो वाई की वैल्यू जितनी बड़ी होंगी उतनी छोटी मानी जाएंगी यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं जैसे ही हम यहाँ पे इंक्रीज़ हो रहे हैं, मीन्स एक्स की वैल्यूज़ को इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो वाई की जो कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ हो रही हैं वो डिक्रीज़ होते हुए चल रही हैं। ओके, और ये ग्राफ भी आपका ऑलवेज वन कॉमा जीरो से ही पास हो रहा है, जैसे आपने इससे पहले वाला ग्राफ को देखा केस वन में। ओके, तो इस तरीके से आप इसके डोमेन और रेंज की बातें करें तो डोमेन क्या हो जाएगा, domain will be zero comma infinity. Okay, और रेंज क्या हो जाएगा, range will be all set of real numbers, means total real numbers जितने भी हैं आपके R. Hope this is clear. तो आज की क्लास में इतना ही डिस्कस करेंगे, and in the next class will discuss the जो बचे खुचे जितने ही फंक्शंस हैं आपके सिक्सटीन तक, वो सारे के सारे हम कंप्लीट कर देंगे। Okay, thank you for today's class.